तपाई हेर दे होनुँँचा अनलाइन पत्र टीवी यूट्यूब चानल पल पल को अपडेट को लागी अनलाइन पत्र टीवी यूट्यूब चानल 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 पत्र टीवी यूट्यूब चानल यूट्यूब चानल अनलाइन पत्र टीवी यूट्यूब चानलाइन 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 पत्र टीवी यूट्यू programming in QBasic, file handling in QBasic, structure programming language, C language in QBasic. That carries 18 marks, group A, group B and group C. Today, I am going to talk about the group A. विद्यार्थी भाहेवे नलाई मो के बनना चाहांचु बन्दा केरे, computer science को theoretical पारलाई चे तीन भागमा बेभाजन गरिये कुछा, पोहिलो group A, दोसरो group B रा तेसरो चे group C. group A मा हमिशेंगा सातोडा चाप्टर रहेकुछा, त्यों चाप्टर को नाम रूँचै, cyber law and computer ethics, networking and telecommunication, internet and its services, computer security, computer virus, multimedia and its application. यो चै group A मा पढ़नू पढ़ने चाप्टर रहेकुछा, र group A को चै अंक भाहर चै बाहिसमाक्स रहेकुछा, तेसरो ग्रूप B मा चै बिद्यार्थी भाहिबिनो ले database management system software access लाई पढ़नू पढ़ने चाप्टर रहेकुछा, कुरा मा बिचार गरनू पर्शा बन्दा खेरी, कुनेपनी लेशन अरू, कुनेपनी चाप्टर रहेकुछा, अगाडी चै बिद्यार्थी भाहिबिनो ले तेसमार रहेको चै, मिन आस्पेक्ट क्यो, तेसला ये लेशन को ले बन्नखोजी को कुरा आरू, अब एसको अंक बहार परिच्यामा यो चैप्टर बाट कती अंक को प्रस्टना अरुसोदी नीचा बंदाखेरी हामी एकीन का साथ बनना सकते नू तर पनी आमी यो बनना सक्षों कि question answer section मां चै दुई वटाचा चैप्टर रहेकुछ योटा computer ethics र शाइबर लग र वटा multimedia and its application बनने रहेकुछ त्यों दुई टाच चैप्टर मदे योटा question चै ग्वशन चै और चैप्टर अंसर सक्षन मां चै सोधिने शा रत्यसपचे हैमिसांगा फुल फार्म, टेकनिकल टर्म, मास्ट फॉलोईंग, मल्टिपल चोईस, एसता काटागोरी मा पनी यो प्रस्णा अरुजे सोधी नेचा, तिसकारल नेकर दाकरी यो चैप्टर लाई पनी बिद्यार्थी रोलेजे, एकदमे ध्यान देर सुन्ना कि थाशव भी दाधी बाई बनी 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 को क्यो, what is multimedia, can you define multimedia in your own way, actually, you can also define the multimedia, the term multi means more and media means elements, so we can define the multimedia as a combination of two or more than two parts, two elements, so that we can convey or present the information in interactive, interesting and understandable way के रहिछ मल्टिमीडिया बनेको, मल्टिमीडिया बनेको चैए, एदी कुनेपने elements हरु लाई चैए, हमिले collections गरेरा, combine गरेरा, integrate गरेरा चैए, information अरुछे, flow गर्षो, interesting way मा, understandable way मा, यसरी information अरुलाई, flow गरे बने चैए, हमिले चैए, यसरी information अरुलाई, flow गरे बने चैए, क् multimedia बनेको चैए, यवटा, multimedia को यड़ा, elements हरु उन्छा, तोसते ही, text, graphics, audio, video, and animation, इप्वड़ा, elements हरु लाई तपाई, intricate गर्नों उन्छा, तेलाई, combine गर्नों उन्छा, तेसलाई, एकी, crit गर्नों उन्छा, भनित्यो के बन्छा, multimedia बन्छा, फेरी पन एक पठक, मा, repeat गरना च यदी बिद्यार्थी वहाई बेनों लेजे, multimedia को elements हरु, फाइवडा elements हरु चन, text, graphics, audio, video, and animation, एदी ए तीन वटा, elements हरु लाई जे, integrate गर्यों को अपस्था मा, तेयो multimedia बन्छा, multimedia ले, कुनेफ़नी information अरलाई, flow-off गर्दा केरी, multimedia ले, कुनेफ़नी information अरलाई, present गर्दा केरी, convey गर्दा केरी, एगदमे, interesting, interactive, एगदमे, eye-catching, र understandable way मा, प्रजेन उन्छा, जस्ते मानों, मैले अहले information अरु, flow गर्रेकुछु, मैले पनी ओटा, multimedia को tools लाई, multimedia को elements लाई, use गर्रेकुछु, मैले multimedia मा, use elements अर्मा, text अहले use गर्रेकुछु, मैले text मा पनी तपायलाई, text तपा अनि तेस्ते गर्र, animation हम यूज़ गर्ना सक्षु, graphics यूज़ गर्ना सक्षु, यसरी multimedia बन्छु, जबा हमी multimedia, multimedia को elements अर्लाई, यसरी combine गर्षो बने, क्यो multimedia को system बन्छ, package बन्छ, अनि तेसलाई चे हमी multimedia बन्छु, तेसकार निगर धखर, multimedia बन्छु को क्यो हो, बन्धा एक्स, graphics अर्यो, video र, animation को समस्टिक द्रूप हो, जस्बाटाजे हमीले, information लाई, flow-off गर्ना सक्षु, योहो, multimedia को definition, multimedia बन्छु, भाइबेनले, साइद, भुज़ बन्छ, multimedia बन्छु, फेरी पनी मो रिपीट गर्ना चाहांचु, कि multimedia बन्छु, कि multimedia बन्छ, बिद्यार्थ का components होरुमा, हमीले की बन्छे को सो, multimedia का 5 components रहे को स, elements रहे को स, आज जोको चैप्टर मा आमी, multimedia बन्छे को क्यो, multimedia को application रुखे के उन, multimedia को advantage र, disadvantage रुखे के उन, multimedia संचालन गर्ना को लागी, operate गर्ना को लागी, कुन-कुन प्रकार को hardware र, software चाहिंच, त्योकुरा अरुपनी ह हमी डिसकस गरने चों, सुरुमा चै, multimedia को definition बिद्यार्थी भाइबिनर ले चै, जानकारी लियो हला, र, अब भने, मो, multimedia को application हरु, बारे जानकारी गरना चाहांचु, multimedia को application मनाले, multimedia चै कहा कहा प्रएक हुन च, कहा का यूचुन च, multimedia यूचुने, च्छे तर और को बारे मा, म I am going to discuss about the elements of multimedia, where multimedia is used. The very first one is education field. In education field, multimedia is used. Just remember, multimedia is used in stock, the master's guide, because nowadays multimedia CD-ROMs are instead of the textbooks. अईले चे, textbook को साथा माँचे, multimedia को CD-ROM हरु, अनी, paint drive हरु, अईना, mobile gadget हरुचे, प्रएक माँ आई रहेकुचु, तिसकारन गर्दाखेरी, इस specialist माँचे, school का च्छेतर अर्मा पनी, multimedia हरु प्रएकुचुन च, school माँ ता पाई, कुने पने, लाइस्टिन अर लाइचे, एक अनी को knowledge बने कोने, एकदमें बिद्यार्थे रले से, योटा theoretically बन्दा बने, प्राक्टिकली रुप माँ से, कसरी graphs करने बनी कोरा अरुबारी बुचन आप सक्षा, जस्ट, we can say that knowledge can be easily obtained by using the multimedia CD in computer, because multimedia CD includes the text, picture, sound and film, which helps the students to understand the more easily and clearly than the text, books and more, cheaper than ongoing the text, that is called multimedia in education field, multimedia can be used in business field also, how the multimedia is used in business field, that I am going to talk, multimedia is used in business, for what purpose, for training, the employees, presenting the sales, education customer, it helps for the promotion of the business and new products, similarly multimedia can be used in the entertainment field also, multimedia is mostly used in games, multimedia is mostly used in games, multimedia is mostly used in games, entertainment ko laggi chai, text, audio, images, animation are mostly used in the computer game, the use of multimedia in games made possible to make the innovation and interactive game, it is also used in the movies for the entertainment, entertainment, entertainment ko laggi chai, yoh movie aru chai, use chun chha, text karendi karta kheri, vidyati bhai benu le chai, multimedia chai, multimedia ko field hore lai bushnu na aposek chha, again, multimedia used in advertisement, for advertising, multimedia is used, multimedia technology is commonly used in advertisement, to promote the business and product, multimedia is used for preparing the advertisement, and at last multimedia is used in virtual reality, it is an artificial environment created by the computer hardware and software and presented to the users in such a way that it appears real, virtual reality effect can be presented in computer using the Xtreme 3D, Ray Dream Studio, 3D Studio Max and Visual Reality. habits warkhi minute 8 multimedia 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 mów भांडेको मतलब मल्टिमीडिया को फिल्ट अरू, मल्टिमीडिया को एरिया हारू थुप्र ही चान मने रविद्यार्थी भायद ले बुच्ना आप सेक्षा फर्स्ट मा मैं ले विद्यार्थी वाइबनोलाई मल्टिमीडिया को डेफिनेशन चुनाए तेस पची मल्टिमीडिया को अप्लिकेशन अरू सुनाए विद्यार्थी वाइबनोले सम्मबद भुज सकेको बनी मा अन्मान गरना चाहांचु मैं लिए अन्मान गरे र तेसे गरे मल्टिमीडिया सिस्टम रर मल्टिमीडिया टेक्नलोजी को बारे मां के जानकारी गरना चाहां छो मल्टिमीडिया सिस्टम बने को क्यो रर मल्टिमीडिया टेक्नलोजी बने को क्यो आमिले मल्कि मिदीया बने को more than 2 मिदा बने राम हमिले डिसकश गरी सके का शों राम मल्कि मिदीया सिस्टम बने कुछे कियो बन दकेरी Multimedia system is a computer in which it has ability to integrate two or more types of media such as text, graphics, audio, video and animation. यदी तपाई को computer मां जए text, graphics, audio, video and animation लाजे integrate गरने capable सह बनी तेजलाई बन्छा Multimedia system. तेसे गरी Multimedia Technology, Multimedia Technology मनेको मतलब जे Multimedia System लाजे production गरने के लागे, Multimedia production गरने के लागे जुन्चे टेकनलोजी अरुजे यूज भाकोंच, जुन्चे elements अरुज भाकोंच, तेलाई बन्च मल्टिमीडिया टेकनलोजी. For example, Multimedia को कंटिन्चर लाई, तपाई Futures मा, बभिशे मा पने तपाईले स्टोर गर राखनू पने उन्च, Future References क लागे स्टोर गर राखनू पने उन्च, तेसको लागे Multimedia को टेकनलोजी हरु आपचिक्छ. जस्ते मानो, CD-ROM लाएके बन्चो Multimedia Technology बन्चो, Pen Drive, these are called Multimedia Technology. Multimedia Technology allows storing data, information for further reference. CD-ROM is a safe, durable and portable storage media used to store data and information in the Multimedia Technology. स्पेशले Multimedia को contenture हों लाइके, हमीले future reference को लागे स्टोर गर राखनू पने उन्च, और तेसको लागे चे हमीले आफशेक पढ़ने चे संदरभा स्वागर राखनू पने उन्च, स्पेशले माचे CD-ROM हों अन्च, इगधमें चीफ हों च, अन्डूरेबल उन्च और पोटेबल उन्च युक्रा अरले तह पाले जे द्यान मा दे राखनु पडने होंच और सी डी रूम लाई चे मल्टि मीडिया को टेखनोलोजे बन्च अम मल्टि मीडिया को डेफिनेशन बारे जानकारी गरना गई रेगो चुम्ब Multimedia को फाइदा के चाह, वे फाइदा के चाह, Multimedia ले टीशर ले के फाइदा के चाह, Student ले के फाइदा के चाह, अनि Multimedia को कंट्वेंच बाता चाह, Education फिल्ड मा के उंचा, Business फिल्ड मा के उंचा, that we are going to discuss about. Advantage of Multimedia can be discussed in the basis of the field in education, in advertisement, in virtual reality as well. It can be used to help the students and teachers to teach as well as learn the given topics easily. It can be used to speed the knowledge all about the world in low caste. It can be used for any subjects and for anyone. Multimedia system are generally very interactive, so it is interesting to use. It means, Multimedia को प्रयोग गरे रचे, बिद्यार्थी भाइबेन ले कुनेपनिन चाफ्टर ले चे इजिली रूप मा लाण गना सक्षों. Multimedia को यूजगरे रचे बिद्यार्थी भाइबेन ले चे एकदमे आफले बुष्ण सक्ने चोड़ा आधार उन्छ, बुष्ण सक्ने चेमाता उन्छ, तिसको आधार मपने बिद्यार्थी रूप मा चे बुष्ण सक्ना उन्छ, किना बने Multimedia मा चे टेक्स और ग्राफिक् प्राइबे सिस्टम, बुष्ण सक्ने चे बुष्ण सक्ना उन्छ, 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 बुष्ण सक्ना उन् use the multimedia. Multimedia को सामगरी हरू presentation गरना को लागी, use गरना को लागी छाई, एकदमे गारो छा well men power अबसेख छा किन बने एदी multimedia संबंधी knowledge हरू, technology संबंधी knowledge हरू छाईन बने छाई, multimedia handle गरना देरी गारो उन्छा, it cannot be deliver in the remote area, poor people cannot afford it, poor people ले remote area मां छाई, multimedia मुल्टी मिडिया को लाई, multimedia को लोड़ा लाई, उन्छा, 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 बने एदी मोड़ी लागी, remote area मां, multimedia को लाई, हामीले, deliver गरना सागदाई, तेसे करी, multimedia को production अरलाई, multimedia को system अरलाई, multimedia को system अरलाई, produce गरना को लाई, एकदमे, खर्चा बड़ी लाई, तेसे करी, multimedia system को content अरलाई, set-off गरना लाई पनी, time लाई पनी, time लाई तायम लाई शा, तिक कुरा अला पनी, बिद्यार्थी भाहिबनले, बुस्णा अपसेक्षा, तेसे करी, आज को कच्छा मा बिद्यार्थी भाहिबनलाई, यो टेक्स को बारे मा पनी, जानकारी गरना चाहांचू, टेक्स बनीको किये छ, multimedia को elements, रूम मद्यमा, टेक्स, graphics, और यो वीडियो एन animation रहेको छ, यो टेक्स बनीको क्यो, यो graphics बनीको क्यो, अजियो बनीको क्यो, वीडियो बनीको क्यो, अनिमेशन बनीको क्यो, यो टेक्स, graphics, अजियो, वीडियो रो अनिमेशन लेचे, कसरी multimedia को चन्टीन्स रॉर लाइचे, वीट्यार्थी समोक्षेल जे, तमें बुस्नक लागे सजिलो उन्छ, त्यो बारे माँ जानकारी गराणा गरे रेकुषो, वीडियार्थी भाइबनीको लाई, टेक्स, टेक्स is the primary components of multimedia, most of the information can be presented with the help of text, we can emphasize the text by using the different fonts, color styles, हमेले बन्चों की computer माँ text यूज उन्छ, रख टेक्स को कारणने गरता गेरे, हमेले कुणे पनी documents लाई जाए, एकद मैं emphasize करना सक्षो, त्यों text लाई चे हमेले bold गरे रहा, टेक्स को size लाई जाए, एकद मैं increase main गरे रहा जाए, हमेले विडियार्थी भाइबन लाई teach गरना सक्षो, यो multimedia को एकद मैं important primary elements हो, यो elements मिना multimedia ले हमेले संचालान गरना सक्षो लाई जाए, त्यसकारने गरता गरे टेक्स्ट लाई जाए, एकद मैं alpha numerical characters बन्छो, त्यों text मा जाए, त्यों number पनी उन्छ, alphabet पनी उन्छ, त्यो number, alphabet यूज गरे जाए, हमेले कुणे पनी multimedia को documents लाई जाए, एकदम effective रूप मा जा हमेले presentation गरना सक्षों, त्यों सिगरी हमी स्वेंगा जाए graphics हा, we have graphics, what is graphics that I am going to tell, a digital representation of non-text information such as drawing, photographs are called graphics, the graphics medium can be used with text mediums, इसको मतफ़ के सबन्देखरी, एदी कुनेपनी text बाटाचे, हमेले बिद्यार्थी भाईबे नोडलाई जाए, explain गना सकेनों, रज बुजाओना सकेनों बनी, हमेले graphics यूज़ गना सक्षों, graphics बाटाचे की हुँँच, graphics बनेगो जाए, non-text हो, त्यों टेक्स को representation जाए, ग्राफिक्स उन्च, जाए, पिक्चर लाए पने, ग्राफिक्स लाए पने, Multimedia को elements बाटाचे की हमेराखना सक्षों, then we have audio, audio is one of the important components of multimedia, it is a music, speech or any other sound, it is a normally combined with the animation and medium, then after we have video, the video medium, the effective medium for presenting information is a video, it presents the moving images, it displays the sequence of the slightly right picture at the speed of 15 to 30 frames per second, and this video can be discussed about the elements of multimedia, because with the help of video, we can present the information in very interesting, attractive, eye-catching and understandable way, simply video means motion in picture, if you provide the motion in the picture, then it becomes video, that's why you have to remember about this video as well, now I am going to talk about the animation, what is animation, the animation medium presents the sequence of still images of the network at a rapid speed, that looks like the image is moving, animation is a virtual reality, so we have to create an illusion, or we have to create an illusion, so we have to learn the animation, we have to figure out what makes this material, which we have to say because of the animation, now we have to repeat the elements, so we have to remember the effect of the element, so you will be able to make the text, the graphics, the video, the animation, रहे को चाहता। hardware software requirements मदला multimedia । development गरनो के लागी multimedia को contents लाइजया produce गरनो के लाइजया पहलो हम्रो hardware medium hardware requirements मनेज़ computer system हो जेकिन मा हमिसेंगा projector हमेरे चाहिँछ CD-Rome चाहिँछ CD-Rome अनि 30 पचचेवडा sound card, complete computer system high quality monitors, CPU these are the hardware requirements for the multimedia and multimedia को लागी चाहिए software requirements तूरब के की बन्द, what are the software requirements for the multimedia. Multimedia को software requirements को लागे विद्यारथि बहाई बैज़ लेजी, multimedia present को लागे हमीशें का की की बन्छ, multimedia present को लागे ottaxis चाइछ, graphic चाइछ, audio चाइछ, video चाइछ, animation चाइछ, तासका कारण गरतागे text editing software like Microsoft Word, then after graphics editing software, image editing software लागे फोटोशोप, MSPaint, तेसे गरी audio editing software, we have audio player, और video editing software को लागे video player, और animation को लागे हमी सेंगा Maya animation लगाएद का software रूर आमी प्रएग गरना सक्षू। इस कारणने गरता हेरी हमी ले 5 उड़ा elements को लागे 5 उड़ा इसे गरेंगे और animation editing, और animation create गरना को लागे माया animation software लगाएद का software को आमी प्रएग गरना सक्षू। विद्यार्थी भायवेनरू लगभग आमीले मल्टिमीडिया को बारेमा आजा हमीले कुरा कानी गर्यू, मल्टिमीडिया को चाप्टर्स को बारेमा आमीले कुरा कानी गर्यू, लगभग मल्टिमीडिया चाप्टर्स को बारेमा अमीले कुरा कानी गर्यू, लगभग आजा क विपिट्ट गरेका कुरा हर लाइ फेरी महत अपाय लाइ रिपीट गरना चाहां शू किने बने विद्यार्थी भाय बने ले युकुरा हर लाइ फेरी मनन गरना अपसेख्चा In today's topic, in today's session, just we discuss about what are the define the multimedia, what are the application field of multimedia, what are the elements of the multimedia, what are the advantage and disadvantage of multimedia, what are the hardware and software requirements for the multimedia Multimedia मनेको कियो, Multimedia को application field और कियो, Multimedia मा प्रयकुने elements और कियों, Multimedia को फाइदार और व्फाइदा और कियों, Multimedia मा प्रयकुने hardware और software requirements और कियों इकुरा और बारे डिस्कस गरे Multimedia can be defined as two or more than two media such as text, graphics, audio, video and animation to convey the information in interesting and interactive way Multimedia, the application field of multimedia are multimedia used in education field, multimedia used in business field, multimedia used in advertisement field Multimedia used in virtual reality, multimedia used in film industry, multimedia used in movie sector Text, graphics, audio, video and animation are the multimedia elements There are five elements of multimedia, they are text, graphics, audio, video and animation CD-ROM are the, CD-ROM is the hardware requirement for the multimedia Projector is the hardware requirement for the multimedia Soundcard is the hardware requirement for the multimedia complete computer system is a hardware requirement for the multimedia and similarly fine drive is a hardware requirement for the multimedia high quality monitor is a high resolution monitor high quality monitor is the hardware requirement for the multimedia and then multimedia advantage of multimedia is teacher can teach effective way students can learn very effective way presentation can be seen in the big screen these are called some of the advantage of multimedia and this advantage of multimedia are remote multimedia contents cannot be afforded by the poor people it needs well-trained main power to handle the multimedia to set up the multimedia is so expensive to produce the multimedia contents are so expensive and then just we discuss about the multimedia system and the multimedia technology the multimedia system is a computer that integrates two or more than two media to convey the information and multimedia technology is the elements that is used to to handle the multimedia contents media activity by the end of the end of the end of the end of the day you